हेलो एवरीवन, हमारा नेक्स्ट प्रॉब्लम है if the field is centrally represented by, ये एक वेक्टर दिया गया है इस फॉर्म में और साथ ही साथ हमको पूछा है कि ये फंक्शन ऑफ आर क्या होगा जो कि जिसकी वजह से जो है फील्ड जो है वो सोलेनॉइडल हो। तो सोलेनॉइडल फील्ड के लिए, किसी भी सोलेनॉइडल फील्ड के लिए जो कंडीशन होता है वो पहले मैं लिख देता हूँ। For a solenoidal field condition जो होता है वो डेल डॉट एफ, मतलब divergence of a vector field is equals to zero. ये सोलेनॉइडल फील्ड के लिए कंडीशन होता है। अब हम यहाँ हमको वैल्यू दे रखा है इस फंक्शन का, हम लोग यहाँ वैल्यू पुट कर देते हैं del dot r vector function of r is equals to zero. We know that the value of r vector is x i cap plus y j cap plus z k cap. ये वैल्यू जो है वो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में होती है। ओके, तो हम लोग यहाँ से कैलकुलेट करते हैं, तो हम लोग फाइंड करेंगे तो डेल एक्स, ये फंक्शन ऑफ आर ही रहेगा, डिफ्रेंशिएट होगा एक्स के रेस्पेक्ट में। सिमिलरली सेकंड टर्म में वाई होगा फंक्शन ऑफ आर, डिफ्रेंशिएट होगा वाई के रेस्पेक्ट में। In same way del over del z and यहाँ फंक्शन ऑफ आर होगा इक्वल्स टू जीरो। फर्दर ही हम देख सकते हैं कि ये जो डिफ्रेंशिएशन है वो एक्स के रेस्पेक्ट में है, पर यहाँ पे जो फंक्शन ऑफ आर है वो ऑलरेडी एक्स वाई जेड तीनों का फंक्शन है, तो ये वाई पार्ट्स हम इसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो हमको जो वैल्यूज़ मिलेंगे वो कुछ ऐसे होंगे। फर्स्ट फर्स्ट फंक्शन है सेकंड फंक्शन, तो ये तो x है और x के x के रेस्पेक्ट में हम इसका डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं तो वन हो जाएगा, ओनली f बचेगा जो कि फंक्शन ऑफ r है। फर्दर इसका जब हम करेंगे ये ए हो जाएगा। सिमिलरली अदर टू टर्म्स के लिए भी हो जाएगा, function of r plus del f over del y plus function of r plus sorry यहाँ पे वाई भी आएगा, z del f Del f r by del z is equals to 0. This term and this and this ये ऐड हो जाएंगी, इनको ऐड कर देते हैं थ्री एफ आर इन्हें सेम वे। फर्दर हम लोग यहाँ पे एक और कंडीशन देख लेते हैं। तो डेल एफ ये फंक्शन ऑफ आर है, ये इक्वल टू होता है del f by del r into x y r. तो जब हम ये वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो सिमिलरली अभी तो हम यहाँ एक्स ले रहे हैं, जब वाई के रेस्पेक्ट में लेंगे, लिख देता हूँ मैं यहाँ पे ऑलरेडी, तो del f over del r y divide r in the same way with respect to z del f over del r z by r. Okay, uh, this is our required value. अब यहाँ पे देख सकते हैं जब हम यहाँ पे ये वैल्यूज पुट करेंगे तो दिस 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 ये कॉमन आ जाएगा और जो रिमेनिंग होगा वो हम यहाँ लिख देते हैं del f over del r. Remaining terms होंगे ये x और ये x मल्टीप्लाई होके एक्स स्क्वायर बन जाएगा, x square similarly y square and in the same way z square divide by this r is equals to zero. Okay, ये जो टर्म है, ये जो वैल्यू होता है वो आर स्क्वायर के इक्वल होता है, तो हम यहाँ पे आर स्क्वायर पुट करेंगे plus del f over del r r square divide by r is equals to zero. One r cancel हो जाएगा, ओनली आर बचेगा। Now we get finally del f over del r is equals to minus 3 F R I R. It is a first order differential equation. We can find easily its solution, and after solving it we can get the answer. Okay, when we solve it we get the value of function f of r is equals to c divided by r cube. आप लोग इसको फाइंड कर लेंगे। ओके, सिंपली है ये फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन है। This f function of r comes in denominator and also this is in this denominator. Okay, तो ऐसे करके हम इसको सेपरेट करके इस वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं। Thank you.